देवी अहिल्या ने मल्हार राव सूबेदार जी को बता दिया है कि कौन है जो अपना बन करके पीठ में छुरा घोंप रहा है। बता दिया है कि इस कृत्य का दोषी कौन है। देवी अहिल्या के साथ में इतना बड़ा खेल जिसने खेला है उसका नाम देवी अहिल्या ने बता दिया है। देवी अहिल्या ने बता दिया है कि घर का भेदी कौन है। जी हाँ दोस्तों, पुण्य श्लोक अहिल्याबाई शो के आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि देवी अहिल्या श्रीमंत के सारे राज खोल देती हैं। श्रीमंत ने मालवा में आकर के क्या-क्या दुस्साहसी कार्य किए हैं सब बता देती हैं। देखिए, वो कहता है कि अभी अभी पुनः चलते हैं मल्हार राव और उस पर हमला कर देते हैं और मेरी सेना तुम्हारे साथ है, चलो जल्दी चलो। मल्हार राव सूबेदार जी भी देवी अहिल्या के साथ में इतना जघन्य दुस्साहस करने वाले को मृत्युदंड देना चाहते हैं, इसलिए वो भी अब पुणे पर चढ़ाई करने वाले हैं। लेकिन देवी अहिल्या रोक देती है और कहती है उंगली और आंखें दिखा करके श्रीमंत से कि बस करो अब। और जी हाँ, मल्हार राव सूबेदार जब देवी अहिल्या से कहते हैं कि अपने शब्दों को देखो अहिल्या, तुम सीमा लांग रही हो, तो वो कहती हैं कि नहीं बाबा साहेब, यही वो इंसान है जो घर का भेदी है, यही वो इंसान है जो मित्र बन करके दुश्मनी निकाल रहा है, पीठ में छुरा घोंप रहा है। इसी ने देवी अहिल्या को जी हाँ जिंदा गाड़ने की कोशिश की, बल्कि गाड़ ही दिया था मारने के लिए। जी हाँ दोस्तों, मल्हार राव सूबेदार जी देवी अहिल्या बता देंगी कि श्रीमंत ही है वो इंसान जो पुनः हमें या मल्हार राव सूबेदार जी देवी अहिल्या को जाने ही नहीं देना चाहता और ये घिनौना कृत्य देवी अहिल्या को जिंदा गाड़ने वाला इसी इंसान ने किया है। अब मल्हार राव सूबेदार जी की आंखें फिर से खुल जाती हैं। बाकी दोस्तों देखते हैं क्या ये आंखें कुछ कमाल दिखाती हैं या फिर फिर से श्रीमंत के आगे नतमस्तक हो जाती हैं, ये तो आने वाला एपिसोड बताएगा। लेकिन इतना है, देवी अहिल्या ने बता दिया है कि घर का भेदी आखिर है कौन।